उधारन आठ प्रश्न दी गई आकरिती के छायंकित भाग का छेत्रफल ग्याद कीजिए इस प्रश्न में हमें छायंकित भाग का छेत्रफल निकालने के लिए कहा गया है चित्र साथ को देखें इसमें A, B एक वृत्त का चाप है जिसकी त्रिज्याएं O, A और O, B है इसी प्रकार C, D भी एक अन्यवृत्त का चाप है जिसकी त्रिज्या है O, C और O, D O, A, B एक त्रिज्याखंड को निरुपित करता है और O, C, D भी एक त्रिज्याखंड है यदि हमें छायंकित भाग A, B, C, D का छेत्रफल ग्याद करना है तो बड़े त्रिज्याखंड O, A, B के छेत्रफल में से छोटे त्रिज्याखंड O, C, D के छेत्रफल को घटाना होगा और यहां त्रिज्याखंड द्वारा केंद्र पर अंत्रित कोंड जो है वो तीस अंश है तो चलिए इसी प्रकार हम इसे हल कर लेते हैं छायंकित भाग का छेत्रफल बराबर छायंकित भाग A, B, C, D का छेत्रफल बराबर होगा त्रिज्याखंड, O, A, B, का छेत्रफल रिण, त्रिज्याखंड, O, C, D का छेत्रफल और त्रिज्याखंड का छेत्रफल का सूत्र होता है त्रिज्याखंड, O, A, B, के लिए त्रिज्याखंड, O, A, B, के लिए तो हो गया ये O, A, का वर्ग रिण, फिर से त्रिज्याखंड, O, C, D के लिए थीटा बटे, 368 अंच, गुनेत, पाई, गुनेत, O, C, D की कौनसी त्रिज्याखंड ले सकते हैं हम चाहे O, D ले या फिर O, C, हम ले लेते हैं O, D, तो O, D का वर्ग चलिए इसे आगे हल करते हैं यहाँ पर थीटा बटे 360 और पाई जो है वो उभए निष्ट है तो हमें इस प्रकार से यह प्राप्त हो जाएगा कोश्टक में हम लिखेंगे O, A का वर्ग, रिण, O, D का वर्ग अब सभी अब हम थीटा और O, A और O, D का मान रख लेते हैं थीटा का मान कितना है हमारे पास? 30 हंश 30 बटे 360 हंश गुणित पाई का मान रख लेते हैं 22 बटे 7 और O, A का मान आप चित्र में देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर दिया गया है 7 सेंटिमीटर तो 7 का वर्ग और O, D और O, C दोनों त्रिज जाए हैं तो समान हैं तो इसका भी मान हमें मिलेगा 3.5 का वर्ग हमें प्राप्त हुआ है 30 बटे 360 गुणित 22 बटे 7 और 7 का वर्ग रिन 3.5 का वर्ग यहाँ पर हम इसे सरल करने के लिए सरसमिका का प्रयोग कर सकते हैं हम इसे लिख सकते हैं 30 बटे 360 गुणित 22 बटे 7 और यहाँ पर हो जाएगा 7 रिन 3.5 गुणित 7 धन 3.5 हमने यहाँ पर कौन सी सरसमिका का प्रयोग किया है A का वर्ग, रिंड B का वर्ग बराबर A रिंड B, A धन B 30 बटे 360 को हल करने पर हम इसे लिख सकते हैं 1 बटे 12, गुनित 22 बटे 7 कोश्टक में हमें मिलेगा 3.5, गुनित 10.5 इसे और सरलिक रित करें तो 2 के पहाड़े से हम इसे लिखेंगे 2 चक्के 12 और ये 22 जाएगा 11 बार चलिए, अब हम प्राप्त हुआ 11 बटे 6, 7, 3, 5, 10, 5 अब और हल कर लेते हैं तो हमें मिलेगा 11 बटे 6, 7, 10, 5, 3, 5 में साथ से यदि हम हल करें तो ये होगा साथ एकम साथ और यहाँ पे हमें मिलेगा 0,5 इसे पूरी तरके से हल करने के पश्चाथ हमें मिलेगा 9,625 वर्ग सेंटी मीटर इस प्रकार चायंकित भाग का जो छेत्रफल वर्ग मिला है हमें 9,625 वर्ग सेंटी मीटर